आप देख रहे हैं जन्मत आवाज में जाना होगा और वहां से उन्हें फोटू अप्लोड करना होगा अब इस कार्य करने में पटवारी ने अपनी अश्मर्ता वेक्ति की है पटवारी को एक आदिस प्राप्त हुआ जिसमें कहा गया है कि आपको फसल का सरवे करने के लिए सिरे खेत पर जाना होगा पहले वो मोसम है और ऐसे में खेत में पोज़ना संभो नहीं होगा और कई जगा तो नेटोर को भी नहीं आता उन्हें ने मांग किये कि इस आदिस को तत्काल वापस लिया जाए नहीं तो हमें कलम बन हरताल पर जाना के लिए बात देवना होगा आएए देखते हैं पर जाना करने के संभने में गया पंस होगा है जियोफेंस गिर्दावरी एक ऐसी समझ से आ है कि पतेक पटवारी को हरे खेत पर फोटो खीच कर गिर्दावरी करनी पड़ेगी जो कि इस मोसम में पॉसिबल नहीं है बरसात का सीजने नदी नाले उफान पे रहते हैं दुरगम रास्ते जंगल हैं यहां पर नेट्वर्क भी नहीं आता है ऐसी जगों पर फोटो भीच के अफलोड कर पाना पॉसिबल नहीं है सासन इस तरह से भी हमें स्यूजी से लेकर फ़न तक नहीं दिये गए अभी तक तो ऐसी कई सारी मांगे हैं जिनको जीओ फैंस गर्दावरी के साथ हम अबाव में जीओ फैंस गर्दावरी नहीं कर सकते हैं इसको अगला क्या कदम रहेगा अगला कदम यह कि यदि सासन जीओ फैंस गर्दावरी कमाम समस्यां को आप वजूद हम से करवाएगी तो हम अकसमे करताल पर जाने के लिए वाद्य हम यह हमारे प्रांत का आवान है प्रांत के निर्देशन के नुसार हमने यह आपन सो पा आपका नाम सो मेरा नाम राहूल सिंटों मेरे दिलाद्रे कि मतरे सब्साइब